सोशल मीडिया पर एक वीडियो के जरीए दावा किया जा रहा है कि जर्मनी में एक तीन आँख वाले बच्चे का जन्म हुआ है लोग इसे चमतकार बता कर शेयर कर रहे हैं लेकिन जब दावे का फैक्ट चेक किया गया तो नतीजा चौकाने वाला सामने आया सोशल मीडिया पर वाइरल वीडियो तीन आँख वाले बच्चे का सच क्या सोशल मीडिया पर ये हैरान करने वाला वीडियो तेजी के साथ वाइरल है जिसने भी ये वीडियो देखा उसकी आँखे खुली की खुली रह गई तीन आँख वाले बच्चे का जन्म का दावा किया जा रहा है एक फेस्बुक यूजर ने वीडियो को शेयर करते हुए लिखा कि जर्मनी में ये बच्चा तीन आँखों के साथ पैदा हुआ ये जूबा देख कर दुनिया है इस महामारी में ये बच्चा कहीं भगवान का रूप तो नहीं सोशल मीडिया के कई प्लाटफॉर्म्स पर ये वीडियो तेजी के साथ वाइरल है वीडियो वाकरी अचंभित करने वाला था ये कुदरत का करिश्मा था या फिर आँखों का धोका ये जानना जरूरी हो गया था लिहाजा फैक्चेक टीम ने वीडियो का फैक्चेक शुरू कर दिया फैक्चेक टीम ने इंटरनेट पर तीन आँखों वाले बच्चे को कीवर्ड्स डाल कर सर्च किया जिसके जरीए वाइरल क्लिप एक यूट्यूब चानल पर अंग्रेजी कैप्शन के साथ मिला कैप्शन में लिखा गया क्रैनियो फेशिल डुप्लिकेशन जिसे डिप्रो सोपस भी कहते हैं एक दुरलब चन जात विकार है जिसमें चेहरे के कुछ हिससे या सभी हिससे सिर पर दोहराते हैं ये एक वर्शियर्ज लड़के का मामला है जिसे हमारे अस्पिताल में सिर की बाई और एक अतिरिक्त आंक और असमाने अकार के सिर के साथ दाखिल करवाया गया था बच्चे में ये जन दो जनवरी 2018 से ही देखा गया था विडियो के साथ वाला विवरण West African General of Radiology के 2018 की एक रिपोर्ट से लिया गया ये रिपोर्ट नाइजीरिया में जनेटिक विकार के साथ पैदा हुए एक शिशु के बारे में है इस रिपोर्ट के साथ दी गई बच्चे की तस्वीरे वारल विडियो वाले बच्चे से नहीं मिलती मतलब दावे का कोई प्रमानिक आधार नहीं इसके बाब Fact Check टीम ने फिर से वारल विडियो के एक एक फ्रेम को गौर से देखा जिससे ये सामने आ गया कि बच्चे की बाई आँख को उसके माथे पर डिजिटल एडिटिंग से चिपका कर उसकी तीसरी आँख बता आ गया विडियो की हर फ्रेम को ध्यान से देखने पर साफ पता चलता है कि बच्चे के माथे पर दिख रही तीसरी आंग का जपकना और कुतियों का हिलना दरसल उसकी बाई आंग से मेल खाता है इस सरह पड़ताल से ये साफ हो जाता है कि बच्चे की तीसरी आंग जो उसके माथे पर दिखाई देती है जूटी है और एडिटिंग के जर्ये लगाई गई साल 2020 में भी यही वीडियो एक अलग दावे के साथ फारल किया गया था जिसे कई अंतराष्टे फैक्ट चेक संस्थान ने अपनी रिपोर्ट में गलत साबित किया था टीम फैक्ट चेक गुड नीज टोडे